यरा है आज के वीडियों बहुत मसत होने भाली है क्योंकि आज के वीडियों में आपको बतने Tech की जैसे स्वामी ऐस्वामी फौन में lock screen में automatically wallpaper change होता था लेकिन ओ अभी home screen में enable कर दिया गया है तो किस तरह से करना है और कैसे करना है जैसे आप देख सकते में जब double tap करती हूँ मेरा wallpaper simply change हो रही है तो friends ये बहुत must है और must video होने बाली है friends सब tap करने से नहीं एक minter बाद-बाद में change होती है और जब भी आप lock screen को on करोगी तब भी change होगा मतलब यार ये धामाल का वीडियो होने वाली है तो इसके लिए आपको simply वीडियो को शुरू से end तक जरूर देखना और देखने के बाद मेरे चैनलन को subscribe करना सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइगान को जरूर करना क्योंकि ये कभी आपको नोटिफिकेशन नहीं भेजेगा तो लेट्स पिगेन हालो फ्रेंट्स मैं हुआ आकाश और आप देख रहे हैं टेक्सक्स यूट्यूब चैनल इसका मग्सेत है नेवर में फेक वीडियो तो फ्रेंट्स इस वीडियो को बाताने के पहले मैं एक बात बत्यने चाहती हुँ कि मेरे चलन को कभी आप सबस्क्राइब ने विडियो नहीं नहीं बनाता मैं बहुत सारी यूुटिबर को दिखा है जो फेक विडियो बनेता है लेकिन उसको सपोट करोगी मुझे support नहीं करोगे किसले इस वक्त में इस जो वक्त चल रहे हैं इस वक्त में कभी सच्च का support नहीं होता है और सच कडमी होती है इसके लिए वो सब छोड़ दो चलिए वीडियो को आगे बढ़ते हैं तो इसके लिए simply आपको एक application को जरुवत पड़ेगा लेकिन वह application आप आपको वीडियो के एड में बता दूँगा तो simply वीडियो को वीडियो में बने रहे तो फ्रेंस वीडियो को जब application को open करोगी तब देख सकते इस तरह का कुछ इस तरह का आपको पास एक interface आएगा तो simply इस तरह के interface आनने के बाद आप देखी सकते यहाँ पर change wallpaper every यहाँ पर एक मिनिट कर दो इसके बाद एक मिनिट जब करोगी यहाँ पर आपको एक दीख जाएगा यहाँ पर दीख जाएगा कि change wallpaper on lock screen unlock मतलब आप जब भी unlock करोगी तो वाल पर change हो जाएगा और इसमें आप दीख सकते हो तो इसमें दीखे हुए the change wallpaper when double tapping at home screen मतलब आप जब भी home पर double tap करोगी यह simply आपको मतलब आपको change कर देगा तो इसको कैसे करना है तो यह सब setup करने के बाद आप simply यह जो album का tab है उसमें चला जाना simply उसमें चला जाने के बाद आप simply देखी सकते इसमें एक wallpaper का यहाँ पर आपको टैप करना पड़ेगा और जैसे टैप करोगी इस तरह के इंटरफेस आजएगा जो जो वालपेपर आप change करना चाहते हो simply ओलपेपर को आप select करने के लिए यह जो प्लेस साइन देखा रही हो इस प्लेस साइन में क्लिक करोगे जब भी क्लिक करोगे इस तरह के पोप आप windows आपके सामने open हो जाएगा और आप simply देखी सकते add image add corrupt image add folder आप भी जब फोलडर इसमें डालोगी तो ओ फोलडर में जब भी कोई वालपेपर आप डालोगी तो ओटोमेटिक लिए पर add होई जाएगा और add image के मतलब आप जो image को चाहते हो ओर दे सकते हो simply इसमें क्लिक करो और इसमें क्लिक करने के बाद अपने पास जितने सारे फोल आप देख सकते हो यह जो फील है यह जरूर कर देना ठीक है इसके यह जरूर करना नहीं तो ओल पेपर धंग से नहीं होगा आपको करने के बाद यह पर बैक चला जाना जब भी चल बैक चला जाओगे आप देखी सकते हो यह जो मतलब यह जो वहल पेपर है यह सेट हो गया आप सिंपली इसमें टैप करोगी यह आटोमेंटिकली वहल पेपर चेंज हो जाएगा तो पहले था कि यह लॉक में जाने के बाद वह लिंक को क्लिक करके अप्लिकेशन को डाउलड कर लो भी मतलब यह से यह वीडियो बहुत कमल के होने वाल है यह बहुत बहुत अच्छा लगेगा आपको फोन में जब आटोमेटिकली इतना बार खोलोगी इतना बार यह ओल पेपर चेंज होता पुए गाल बास सब्सक्राइबर के लिए जीती हुँ जो अगर पस्ता है तो में इस चैलेंग को बंद कर दोंगा यह दावा के साथ के रहे हुँ तो आज की विडियो में बस इतना फिर मिलेंगे दोस्तों टाटा बाई-बाई